आज मैं आपके लिए दही प्याज की ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे आप पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं और खाने में तो ये इतनी टेस्टी लगेगी कि आप सब्ज़ी छोड़ इसी से रोटी खाएँगे। आप इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ या चावल के साथ किसी के भी साथ खा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे निवेदन है, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को Like, Share और आपके अपने चैनल Maa ki rasoi Anju को ज़रूर Subscribe करें। इसके लिए कढ़ाई को गर्म होने गैस पे रखेंगे। इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। तेल जब अच्छा गर्म हो जाएगा, इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा जब यहाँ पर अच्छे से चटकने लगेगा, यहाँ मैंने दो मोटी मिर्च को इस तरह बारीक काट लिया है। ये मिर्च तीखी कम होती हैं और खाने में ज़्यादा टेस्टी लगती हैं, तो इन्हें डाल देंगे। मिर्च को यहाँ पर चलाते हुए हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इन्हें हल्का सा फ्राई करने के बाद दो मीडियम साइज़ की यहाँ पर मैंने प्याज लिए हैं, इन्हें इस तरह लंबी लंबी स्लाइस में काट लिया है। प्याज को अब चलाते हुए हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। गैस को यहाँ पर मीडियम रखेंगे और इन्हें ब्राउन होने में सिर्फ़ दो मिनट का टाइम लगेगा। अभी देखिए यहाँ पर प्याज का कलर हल्का चेंज हो गया है। यहाँ पर मैंने हाइब्रिड का टमाटर लिया है, ये खट्टे कम होते हैं और इससे ना ग्रेवी में एक अच्छा सा टेस्ट आएगा। इसी के साथ हम यहाँ पर कुछ मसाले डाल लेते हैं। यहाँ पर एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा धनिया पाउडर डालेंगे, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। मसालों को अब टमाटर प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे और इन्हें दो मिनट के लिए ढक्कन से कवर कर देंगे, जिससे टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाए। दो मिनट में मसाले भी यहाँ पर अच्छे से भुन जाएँगे और टमाटर भी अच्छे सॉफ्ट हो जाएँगे। तो देखिए अब इन्हें एक बार चलाकर देख लेते हैं। यहाँ पर टमाटर अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं और मसाला भी हमारा अच्छे से भुन गया है। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम दही लिए। इस रेसिपी को बनाने के लिए आप यहाँ पर ताज़ा दही का इस्तेमाल करेंगे तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। दही को मैंने अच्छे से फैट कर लिया है। अब इसे तुरंत ही मसालों में अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसे मिक्स करने के बाद जब तक इसमें हल्का उबाल नहीं आने लगता, तब तक हम इसे इसी तरह लगातार चलाएँगे, वरना दही यहाँ पर हमारी फट जाएगी और हमारी रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी। इसे बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता और इस रेसिपी को आप जब सब्जी वगैरह ना बनाने का मन हो या सब्जी ना हो, आप तब इस रेसिपी को बनाएँ। दही वगैरह तो अक्सर ही घर में रहती है। इसमें हल्का उबाल आने लगा है तो इसे ढककर दो मिनट के लिए पकाएँगे और अभी ढक्कन हटाकर इसे एक बार चलाकर देख लेते हैं। अब हम इसे बिना ढके एक मिनट के लिए इसी तरह पकाएँगे और एक मिनट बाद Dahi pyaj की हमारी ये टेस्टी रेसिपी बनकर यहाँ पर तैयार है। अभी हम यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे और हरे धनिए को इस तरह बारीक काट कर डालेंगे। इसे एक बार फिर से चलाकर अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे मिक्स करने के बाद अब इसमें हमें कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है, बस इसे दो मिनट के लिए ढक्कन से ढककर छोड़ देंगे।
और दो मिनट बाद देख लेते हैं। देखिए, दही प्याज से बनी बहुत ही टेस्टी क्रीमी रेसिपी हमारी यहाँ पर बनकर तैयार है। इस रेसिपी को बनाना बहुत आसान है और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाकर देखें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। आप इसे लंच में, डिनर में कभी भी बना सकते हैं। आपको ये कैसी लगी प्लीज़ मुझे ज़रूर बताएँ। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को Like, Share और चैनल को Subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।